जी हाँ दोस्तों, अगर आप इंडिया के टॉप ट्रेंडिंग बैंक में अपना एक जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको Jupiter Money बैंक में जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने की प्रक्रिया को लाइव प्रोसेस के माध्यम से समझाने वाला हूँ। इस बैंक में अकाउंट ओपन करवाने पर debit card, chequebook, mobile banking जैसे फोन पे, गूगल पे आदि की सर्विस फ्री में देखने को मिल जाती है। इस अकाउंट को ओपन करवाने के लिए आपकी उम्र 18 साल से ऊपर होनी चाहिए और आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड होना जरूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के आज के इस खास वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह एक प्योर जीरो बैलेंस अकाउंट है। अब कई सारे बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जीरो बैलेंस अकाउंट नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन इस वेबसाइट पर आपको ओपनली बताया गया है कि यह एक जीरो बैलेंस अकाउंट है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार के हिडन चार्ज नहीं देने होंगे। बहुत सारे बैंक ऐसे भी होते हैं जिसमें अकाउंट ओपन करवाने के बाद आपसे कई प्रकार के हिडन चार्ज ले लिए जाते हैं, लेकिन इस अकाउंट में आपको किसी भी प्रकार का हिडन चार्ज आपको नहीं लगने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बताया गया है कि इस अकाउंट को ओपन करवाने के बाद आपको कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर आपको लग-, बताया गया है कि आप भारत के किसी भी बैंक के एटीएम से आप मनी को अपना ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी कि मनी को विड्रॉ कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको बताया गया है कि जो भी हिडन, हिडन फीस लगेगा वो आपको जो है इसके चार्जेस लिस्ट में आपको देखने को मिल जाएगा। मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से आपको यहाँ पर हिडन चार्ज लगेंगे, लेकिन जो अन्य बैंक लगाती है वैसे आपको हिडन चार्ज नहीं लगेंगे। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जुपिटर फीस, रेट्स और चार्ज वाले सेक्शन में हम आ चुके हैं। यहाँ पर आपको मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से यहाँ पर आपको चार्ज देना होगा। सबसे पहले आप बात कर लेते हैं मिनिमम बैलेंस की। मिनिमम बैलेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो बैलेंस अकाउंट है, तो आपको कोई बैलेंस मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको बैंक की तरफ से आपको कितना इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको इंटरेस्ट रेट है वो थोड़ा कम देखने को मिलता है अदर बैंक की कंपेयर से। ढाई परसेंट का इंटरेस्ट रेट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर अगर आप गूगल पे या फ़ोन पे या यूपीआई वगैरह कोई भी यूज करते हैं तो आपको उत-, उसका कितना चार्ज देना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नो चार्ज, यानी कि आपको किसी भी प्रकार का कोई चार्ज यहाँ पर आप न-, नहीं देना है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपको बताया गया है आईएमपीएस चार्ज के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं महीने के अंदर अगर आप पाँच ट्रांजैक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन आप छठा ट्रांजैक्शन करेंगे आईएमपीएस की मदद से हज़ार रुपये से ऊपर होगा तो ही चार्ज लगेगा, हज़ार रुपये से नीचे होगा तो आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हज़ार से एक लाख के बीच में होगा तो आपको पाँच रुपये ट्रांजैक्शन का देना पड़ता है। अगर आप एक लाख से दो लाख के मध्य करते हैं तो यहाँ पर आपको पंद्रह रुपये का ट्रांजैक्शन चार्ज आपको देना पड़ेगा और दो लाख से ऊपर करते हैं तो सत्रह रुपये पर ट्रांजैक्शन आपको यहाँ पर देना पड़ता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सबसे इसके इंपॉर्टेंट चार्ज के बारे में, जो कि है हमारा डेबिट कार्ड और एटीएम चार्ज। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हम बात कर, कर लेते हैं, अ, फिजिकल डेबिट कार्ड के बारे में। तो फिजिकल डेबिट कार्ड अगर आप फर्स्ट टाइम इससे लेते हैं तो आपको यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं रिप्लेसमेंट फीस की। तो यानी कि अगर आप कार्ड कहीं डैमेज हो जाता है या ख़राब हो जाता है तो भी यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगने वाला है। आप जो है बिना चार्ज के ही अपना न्यू फिजिकल कार्ड ऑर्डर कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं yearly charge on debit card, यानी कि आपको एक साल के बाद रिन्यूअल चार्ज भी आपको नहीं देना होगा, जो कि किसी भी बैंक में आपको नहीं बताया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं खास बात इसकी यह आपको देखने को मिल जाएगी। ट्रांजैक्शन फीस की बात करते हैं, अगर आप फेडरल बैंक के एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हैं तो यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लगने वाला है, आप अनलिमिटेड जो है ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। और उसी की जगह अगर आप फेडरल बैंक के अलावा किसी भी बैंक के एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको पाँच ट्रांजैक्शन पर महीने आपको फ्री में देखने को मिलते हैं। और पाँचों ट्रांजैक्शन के बाद अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको इक्कीस रुपया ट्रांजैक्शन देखने को मिल जाएगा और दस रुपये आपको वह बैलेंस लगेगा जब आप जो है मिनी स्टेटमेंट चेक करेंगे या कुछ बैलेंस इंक्वायरी वगैरह करेंगे तो उस समय यहाँ पर आपका जो है दस रुपये ट्रांजैक्शन आपका चार्ज लगने वाला है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं कैश विड्रॉल। अगर आप भारत के बाहर अगर आप कैश विड्रॉल करते हैं एटीएम से तो आपको सौ रुपये पर कैश विड्रॉल, यानी कि अगर आप पाँच सौ रुपये निकालते हैं तो सौ रुपये आपको यहाँ पर चार्ज देना पड़ेगा। उसके बाद बात कर लेते हैं हम ट्रांजैक्शन डिक्लाइन हो जाता है अगर आपके बैंक में बैलेंस नहीं है और आप एटीएम में चले जाते हैं अपने मनी को विड्रॉ करने के लिए, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है फेडरल बैंक के एटीएम से अगर आप ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको कोई चार्ज नहीं लगने वाला है। लेकिन अगर आपका अदर बैंक के एटीएम से अगर आपने जो है डिक्लाइन हो जाता है तो आपको पच्चीस रुपया आपका जो यहाँ पर माइनस में चला जाएगा। मतलब अगर आपका जीरो बैलेंस है तो आपका जो है पच्चीस रुपया माइनस में चला जाएगा। उसके बाद अगर आप वहीं स्टोर पर जाकर जो है इनसफिशिएंट बैलेंस हो जाता है, अगर आपके खाते में पैसे नहीं होते हैं तो उस समय यहाँ पर आपको कोई भी चार्ज यहाँ पर आपका लगने वाला नहीं है। उसके बाद बात कर लेते हैं इसके अंदर सबसे बड़े इंपॉर्टेंट चार्ज के बारे में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको चेकबुक वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। चेकबुक के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है कि अगर आप चेकबुक यहाँ से लेते हैं तो आपको यहाँ पर पाँच पन्ने की चेकबुक फ्री में दे दी जाती हैं। उसके बाद अगर आपको चेकबुक के और पन्ने चाहिए तो उसके लिए आपको जो है तीन रुपये पर चेकबुक के पन्ने का आपको हिसाब से देना पड़ेगा और जो कुरियर कॉस्ट होगी वो आपको यहाँ पर साठ रुपये किट के हिसाब से देखने को मिल जाएगी। और ये चेकबुक उन्हीं को मिलेगी जो फुल केवाईसी यानी कि ऐप केवाईसी कंप्लीट करवा लेते हैं। उसके बाद हम बात करते कर लेते हैं इसमें नेफ्ट और आरटीजीएस ट्रांसफ़र के बारे में। तो आप देख सकते हैं आरटीजीएस अगर आप ब्रांच के माध्यम से करवाते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ चार्ज देखने को मिलेगा। हालांकि चार्ज जो मिलेगा वो दो लाख से पाँच लाख के बीच में करवाते हैं तो बीस रुपये ट्रांजैक्शन आपको चार्ज देना पड़ेगा और पैंतालीस रुपये ट्रांजैक्शन चार्ज देना पड़ता है अगर आप पाँच लाख से ऊपर का आरटीजीएस करवाते हैं। उसके बाद हम नेफ्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो नेफ्ट भी अगर आप ब्रांच में जाकर करवाते हैं तो यहाँ पर आपको दो रुपये ट्रांजैक्शन चार्ज लगेगा। दस हज़ार से ऊपर करवाते हैं तो ये आपका चार्ज लगता है। चार रुपये ट्रांजैक्शन चार्ज लगेगा अगर आप दस हज़ार से एक लाख के बीच में करवाते हैं और चौदह रुपये ट्रांजैक्शन चार्ज लगेगा अगर आप एक लाख से दो लाख के बीच में करवाते हैं और बीस रुपया ट्रांजैक्शन चार्ज लगेगा अगर आप दो लाख से ऊपर करवाते हैं तो। तो ये थे कुछ इस पर इसके यहाँ पर आपको चार्ज मैंने बता दिए हैं कि आपको यहाँ पर कौन कौन से चार्ज देखने को मिलेंगे। हालांकि कोई भी हिडन फीस आपको यहाँ से नहीं ली जाएगी। अब हम बात करते हैं इस अकाउंट को ओपन करना। ओपन करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा।
उस लिंक पर क्लिक करके आपको जो है इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इस प्रकार का ऐप देखने को मिल जाएगा। सिंपल सा यहाँ पर अलग वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप अलग वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे वापस से आपको दो बार यहाँ पर आपको अलाउ करना है और टेक मी देयर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल से एक मैसेज यहाँ पर आपको सेंड होता हुआ देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका यहाँ पर मोबाइल नंबर सक्सेसफुली वेरीफाइड हो चुका है। ऑल राइट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको कुछ टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड नंबर को डालना है। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपके पैन कार्ड पर जो नाम होगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। That's me वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड नंबर डालने हैं, चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और परफॉर्म ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अब आपके मोबाइल नंबर पर सिक्स डिजिट का यहाँ पर आपको ओटीपी देखने को मिल जाएगा। ओटीपी आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर आ जाता है, उस पर आपको क्लिक करना है। प्रोसीड विथ ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपका यहाँ पर रीडायरेक्ट हो जाएगा सीधा, यानी कि आपके अंदर कौन कौन से यहाँ पर बैंक अकाउंट ओपन किए हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अलग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एड्रेस डालना पड़ता है। इसके लिए आप जो है गेट ए डिफरेंट एड्रेस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको पिन कोड नंबर डालना, house number, street, locality, city और स्टेट डालकर सिंपल सा आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपके सामने आपको बताया गया कि कुछ अपने बारे में बताने को अपना ईमेल एड्रेस, फादर्स नेम और मदर्स नेम डालना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको कुछ डिटेल्स डालनी है, जैसे कि आप देख सकते हैं ऑक्यूपेशन डालना है, आपको एनुअल इनकम डालनी है, अपना जो मैरिटल स्टेट डालना है। डालने के बाद कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको नॉमिनी ऐड करना है। नॉमिनी ऐड करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो I will do वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फाइनल रिव्यू आपके सामने देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपने कौन कौन सी डिटेल्स डाली है। तो सिंपल सा आपको लुक्स गुड और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर आपको जैसे फ़ोनपे और गूगल पे में अकाउंट बनाने पर आपको एम पिन क्रिएट करना पड़ता है, इस प्रकार से यहाँ पर भी आपको जो है एम पिन क्रिएट करना पड़ेगा। उसके लिए यहाँ पर आपको चार डिजिट यहाँ पर आपको डालने हैं। उसके बाद आपको और चार डिजिट डालने हैं और डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब रीडायरेक्ट हो जाएगा सिंपल सा, यानी कि आपका जो है एम पिन सक्सेसफुली सेट हो चुका है। अब यहाँ पर आपका रॉकेट लॉन्चिंग का इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि आपका अकाउंट यहाँ पर सक्सेसफुली ओपन हो रहा है। तो आपको जस्ट थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपको तीन मिनट के लिए आपको वेट करना होता है। तो इस प्रकार से आप जो है जुपिटर में अपना ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर आपको जो है डेबिट कार्ड और चेकबुक आपको फ्री में दे दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको Zero balance account में आपका यहाँ पर हिडन फीस वगैरह कुछ भी चार्ज नहीं लगेगा। जो भी चार्ज लगेगा मैंने आपको बता दिया है कि किस प्रकार से आपको चार्ज लगेगा। हालांकि जो ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हैं उनका ही यहाँ पर आपको चार्ज लगने वाला है, जो कम ट्रांजैक्शन करते हैं उसके लिए यहाँ पर आपको किसी प्रकार का चार्ज नहीं लगने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।